सबसे पहले मैं आप सभी को अपने बारे में बता दूं तो मैंने जो है वो JoSAA 2020 और CSAB 2020 में पार्टिसिपेट किया था और मुझे जो है ये सीट अलॉट हुई थी IIEST Shibpur में सिविल इंजीनियरिंग, और मेरी जो है वो कैटेगरी EWS थी। तो EWS के बारे में मुझे कैसे बेनिफिट मिला, और पहले मेरी जो सीट अलॉट हुई थी वो मुझे जनरल EWS से हुई थी और बाद में जो है वो मुझे ओपन कैटेगरी से मिला था। ओके, तो कैसे जो है ये प्रोसीजर, क्या प्रोसीजर रहेगा EWS का, ओके, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करूंगा। So watch this video till end. तो ये जो है वो मेरी EWS certificate है, आप देख पा रहे होगे, और ऐसा ही जो है वो EWS certificate बनवाना है। कौन सा फॉर्मेट रहेगा वो सभी आपको डिटेल्स आपको इस वीडियो में मैं बता दूंगा। ओके, तो देखिए ऐसा जो है ये मेरा सर्टिफिकेट आप देख सकते हो। यहाँ पे जो है वो डेट मैं आपको दिखा दूं, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो डेट है। ओके, डेट है और यहाँ पे वैलिड फॉर द ईयर और फाइनेंशियल ईयर, ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आप सभी में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए। ओके, और और ये तो हो गई सर्टिफिकेट। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसा जो है वो ऑफिशियल फॉर्मेट है जिसमें आप सभी को बनवाना है। तो ये हो गई आपकी ऑफिशियल सर्टिफिकेट की फॉर्मेट। और ये जो है आप सभी को पहले मैं बता दूं कि यही जो इसी फॉर्मेट पे आप सभी को अपना जो है वो सर्टिफिकेट बनवाना है, तभी जो है वो आपको टेन परसेंट रिजर्वेशन का बेनिफिट मिल पाएगा। और अगर आप जो है वो EWS category से बिलोंग करते हो तो आपको ये देना ही पड़ेगा सर्टिफिकेट। अगर आप ये सर्टिफिकेट नहीं देते हो तो आपका जो है वो कैंडिडेचर जो है वो रद्द कर दिया जाएगा, और नहीं तो आपको जो है वो जनरल की तरह ट्रीट ट्रीट किया जाएगा। ओके, तो जनरल की तरह ट्रीट किया जाने पर आपको बहुत नुकसान होता है, आपको जो है वो बेनिफिट नहीं मिल पाती है, ऐसे आपको कुछ बेनिफिट मिल पाएगी। ओके, तो बहुत अच्छा होगा कि आप जब बनवा लें, और इसे कब तक बनवा लेना है तो ये मैं आपको बता दूं। तो देखिए ये जो सर्टिफिकेट है ये अगर आपके पास पहले का सर्टिफिकेट है तो वो वैलिड नहीं होगा। ये सर्टिफिकेट आप सभी के पास जो है वो ट्वेंटी एक अप्रैल के ध्यान दें कि ये सर्टिफिकेट आप सभी के पास एक अप्रैल 2021 के बाद का होना चाहिए। ओके, एक अप्रैल 2021 के बाद का अगर आपका सर्टिफिकेट रहेगा तभी जो है वो वैलिड होगा, इससे पहले का वैलिड नहीं होगा। ओके, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो सर्टिफिकेट होती है वो वन फाइनेंशियल ईयर के लिए वैलिड होती है, और फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक ही होती है। ओके, एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक ही होती है। ओके, तो ये जो है आप सभी को, आप, आप अगर जो सर्टिफिकेट बनवाओगे एक अप्रैल 2021 के बाद, तो ये सर्टिफिकेट आपका एक अप्रैल 2021 से लेके इकतीस मार्च 2022 तक जो है वो वैलिड रहेगा। ओके, और इसमें आप सभी को मैं दिखा दूँ कि क्या क्या आप सभी को यहाँ पर भरा रहेगा आपके जो है वो सर्टिफिकेट में। तो सबसे पहले यहाँ आपका गवर्नमेंट रहेगा कि जिस भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी से आप बिलोंग करते हो उसका यहाँ पे नाम रहेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर रहेगा, यहाँ पे डेट रहेगा। ओके, और यहाँ देखिए valid for the year, valid for the year आप सभी का जो है वो 2021 से लेके 2022 ही होना चाहिए। ओके, इसके अलावा कुछ और नहीं लिखा होना चाहिए। 2021 से लेकर अगर 2022 तक है तभी आपका सर्टिफिकेट वैलिड होगा और नहीं तो आपको सर्टिफिकेट नया बनवाना पड़ेगा। ओके, और उसके बाद जो है यहाँ पे आपको बेसिक नेम डिटेल्स, आपकी डेट ऑफ, आपकी जो है वो एड्रेस, ये सभी चीज़ें यहाँ पे भराएगी। और इसके बाद आप सभी को जो है यहाँ पे देखो आप, तो यहाँ पे जो है वो आप सभी को फाइनेंशियल ईयर लिखनी है। ओके, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर लिखनी है और फाइनेंशियल ईयर वाले जो कैटेगरी है उसमें क्या भराएगा, तो उसमें जो है वो ट्वेंटी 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 से लेकर ओके ट्वेंटी ट्वेंटी वन फिल होगा। ओके, ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो है यहाँ पे फिल होगा और वैलिड फॉर द ईयर के जगह पे क्या फिल होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी टू। ओके, ट्वेंटी टू, तो ये जो है वे ये कहाँ पे फिल होगा, ये ऊपर में फिल होगा यहाँ पे, और ये वाला चीज़ यहाँ पे फिल होगा। तो ये आप ध्यान रखना, अगर आप सर्टिफिकेट जब भी बनवाएं तो ऐसा जो है वो होना चाहिए। उसके बाद फिर आपका यहाँ पे लिखना होगा कि आपका नेम और आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जिस भी कास्ट से बिलोंग करते हो, अगर आप राजपूत बिलोंग करते हो तो राजपूत लिखना, अगर आप जैसे मैं राजपूत से बिलोंग करता हूँ तो मैं यहाँ पर राजपूत कास्ट लिखा हुआ है मेरा, वो सभी एक बार फिर से मैं आप जो आपको जो है वो सर्टिफिकेट दिखा दूँगा फॉर्मेट में। ओके, और यहाँ पर जो है वो आपको पार्टी पा, पासपोर्ट साइज फ़ोटो पे जो है वो सेल्फ अटेस्टेड लिखना होगा, यहाँ पे आपको जो है वो पेस्ट करना होगा। तो आपको जो है वो ध्यान रखें कि ऐसे सपोज करिए कि जो ये जो पासपोर्ट साइज़ है तो सेल्फ अटेस्टेड कैसे होता है, ये पासपोर्ट साइज़ पे जो है वो जो है वो आप सभी को सेल्फ अटेस्टेड लिखना होगा। ओके, पासपोर्ट साइज़ पे ऐसे यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड लिख के, ओके सेल्फ अटेस्टेड लिख के और यहाँ पे जो है वो सिग्नेचर आप सभी को करना होगा, तभी जो है वो आपका ये जो है वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो इसमें जो है वो ला, लागू होगा। और आप कहाँ से जो है वो बनवा सकते हैं, ये जो है वो सर्टिफिकेट आप सभी को जो है यहाँ पे सील होगा ऑफिसर का, जहाँ से भी आप बनवा रहे हैं। तो ध्यान रखें कि ये जो है वो कुछ ही जगह से बनता है। सबसे पहले आपके जो है ये तहसील में बनेगा। ओके, आप अपने पेरेंट्स को बोले, वो आप सभी को इस चीज़ में पूरी मदद करेंगे। तहसील से पहले बनवाएँ। ओके, और तहसील में यानी कि ब्लॉक होता है, बिहार में इसे ब्लॉक कहते हैं और अदर स्टेट्स में इसे कुछ स्टेट्स में तहसील कहते हैं। ओके, तो तहसील में पहले बनवाएँ और ये जो है वो तहसीलदार यानी कि जो है वो सर्कल ऑफिसर से बनेगा। उसके बाद बात करा दे कि तहसील से जो है वो एक बार काउंटर साइन आप करवा ले एसडीओ से। ओके, एसडीओ से काउंटर साइन एसडीओ से करवा ले, और नहीं अगर करवाना चाहते हैं तो एटलीस्ट एसडीओ से तो आप बनवा ही ले। ओके, ये मैंने एक ईयर एक ईयर पुराना जो है वो आपको सर्टिफिकेट मैं अपना दिखा देता हूँ। तो इसमें देखिए अब वो वही सारी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे जो है। ओके, यहाँ पे देखिए मैंने कहा था कि ये जो है वो गवर्नमेंट ऑफ बिहार हो गई। यहाँ पे देखिए कहाँ से मैंने बनवाया है, तो ये सर्कल ऑफिसर से बनवाया है, यानी कि उसी को जो है वो इंग्लिश में तहसीलदार कहते हैं। ओके, सॉरी हिंदी में तहसीलदार कहते हैं और अदर डिस्ट्रिक्ट में जैसे यूपी में। उसके बाद यहाँ पे जो है वो वैलिड फॉर द ईयर में यहाँ पे देखिए आप, मेरा मैंने कहा था कि एक साल पूरा पूरा मेरा पुराना है, तो ये जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी है और यहाँ फाइनेंशियल ईयर में ट्वेंटी नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी है। और यहाँ पर आप डेट देख ले। ओके, मैंने जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी में बनवाया था सितंबर में, और ये यहाँ पे जो है वो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट डलाएगा। और आपको ध्यान रखें कि आपकी जो है एडवांस का फॉर्म भरते समय आपको जो है ये सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ता है। और यहाँ पे आप देखें, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि सेल्फ अटेस्टेड साइन कैसे होता है। तो देखिए ये जो है वो मेरी फ़ोटोग्राफ हो गई। ओके, फ़ोटोग्राफ और फोटोग्राफ पे जो है वो मैंने क्या लिखा है, पहले सेल्फ अटेस्टेड लिखा है और उसके बाद नीचे में अपना साइन किया है। तो ऐसा ही जो है वो, या और इसको कहते हैं सेल्फ अटेस्टेड को हिंदी में अभिप्रमाणित। तो ऐसा ही जो है वो फ़ोटो आप सभी को जो है वो चिपकाना है। और आपको ये बात पता बता दूँ कि मेरी जो है वो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रही थी तो मुझे कोई भी इशू नहीं आई थी। ओके, और यहाँ पे आप देखिए प्रति हस्ताक्षरित है किससे, तो ये जो है वो एस डी ओ से जो है वो प्रति हस्ताक्षरित है। ओके, तो ऐसा ही जो है वो सर्टिफिकेट आप सभी को बनवाना है ई डब्ल्यू एस के लिए। और एक जो है वो मैंने प्लेलिस्ट बनाया रखा है आपके JoSAA 2021 के लिए। ओके, JoSAA 2021 के लिए जो है वो मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखा है जिसमें आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस मिल जाएगी। आपके फ्री काउंसलिंग आपको मैं यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ, कोई भी पेड काउंसलिंग नहीं है। बहुत सारे जो है वो पेड काउंसलर्स होते हैं, मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काउंसलिंग के टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगा। तो आपको जो है वो कोई किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है, बस हमारे वीडियोज़ को आप देखते रहो और आपको कैसे टॉपिक पर वीडियोज़ चाहिए वो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपको उस टॉपिक पर स्पेशल डेडिकेटेड वीडियोज़ बता बना दूंगा। ओके, ताकि आपको जो है वो कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो। और फिर भी अगर कोई डाउट आती है तो आप डेफिनेटली जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मैं आपको उस पर डेडिकेटेड वीडियोस बना दूंगा। ओके, सो आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। और मैंने अपना अभी जो है वो स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि मैं जो हूँ 2021 में मैंने अप्लाई किया था और मेरा जो है वो सिविल इंजीनियरिंग कर रहा हूँ अभी आई आई एस टी शिवपुर से। ओके, इंस्टेड अगर आपकी कोई भी डाउट आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। And thanks for watching the video and have a good day. और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इससे जो है वो आपको आने वाली वीडियोस का पता चल पाए। So thanks for watching the video and have a good day.